हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने Home Art चैनल पे। फ्रेंड्स, ये मैंने तीन कलर का कपड़ा लिया है। देखो, एक प्रिंट है, दो प्लेन है। आपके पास में जैसा कपड़ा उपलब्ध है आप उसके आधार पर ले सकते हो। तो अब देखो, मैंने ये शादी वाला कार्ड लिया है, आप कोई भी कार्ड ले लो, आपके पास में जो भी है। ऐसे हमें कोई भी गत्ता लेना है जिसकी हम इस तरीके से शेप बनाएंगे। इसको हम फोल्ड करके यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। देखो इस तरीके से। अब हमने इसको काट लिया। अब हमें एक भाग इसमें से निकालना है। यहाँ से हम कट करेंगे। मैंने एक भाग को निकाल लिया है। अब हमें सेम इसी भाग जो मैंने ये गत्ते का पीस लिया है, इसी शेप में हमें कपड़े की कटिंग करनी है। तो कपड़े को हम फोल्ड करेंगे। देखो इस तरह हमारे पास में ज़्यादा कपड़ा है तो हम उसको दो तीन बार फोल्ड कर लेंगे। अगर हमारे पास में कम कपड़ा है तो हम उसको एक एक पीस को रखते हुए कटिंग करेंगे। तो अब देखो यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे हम, क्योंकि इसके चार पीस कट हो जाएंगे। तो यहाँ से हमें इसको काटना है। सेम जैसे मैंने गत्ते को काटा है उसी तरीके से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, आपको मल्टी कलर से बनाना है तो आप मल्टी कलर से भी बना सकते हो, आपको एक कलर से बनाना है तो आप एक कलर से भी बना सकते हो। जैसे आपको अच्छा लगे उसके आधार पे आप doormat बना सकते हो। तो सबसे पहले हम कपड़ा लेंगे, कपड़े को हम इस शेप में कट करेंगे। पहले हमें गत्ते की कटिंग करनी है, ये वाली शेप निकालनी है। फिर हमें जितना कपड़ा है हमारे पास में उस तरीके से हम इसकी कटिंग करके इनको तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने ये पीस कट कर लिए हैं। अब देखो हमें सिलाई कैसे करनी है। सीधे के ऊपर एक उल्टा पीस रखेंगे हम, इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। देखो इसके ऊपर हमें तीन सिलाई लगानी है। देखो एक तो यहाँ तक इस साइड हो गई, एक दूसरी साइड हो जाएगी और एक ऊपर की साइड हो जाएगी। तो इसको हम तीन ओर से सिलेंगे। एक सिलाई हो गई, एक इधर लगाएंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स एक पीस के ऊपर हमें तीन सिलाई लगानी है। अब दो हो गई, अब इस यहाँ पे एक सिलाई और लगा देंगे। फिर हम इसको सिलाई करने के बाद में इसको हमें सीधा करना है। तो किस तरीके से हम इसको सीधा करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ से हम इसको काट लेते हैं। अब यहाँ से हमें थोड़ी सी कटिंग करनी है इस तरीके से। देखो कहीं से भी यहाँ से हम थोड़ी सी कट करके और इसको सीधा कर लेंगे इस तरीके से। ऐसे हमें सीधा करने के बाद में देखो इसके ऊपर हम अच्छे से प्रेस करेंगे। एक बार हम इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद में हम इसको अच्छे से प्रेस करेंगे। तो फ्रेंड्स सेम इसी तरीके से हमें जितने ही पीस तैयार करने हैं उनको हमें ऐसे ही कटिंग करके और सबको ऐसे सिलाई करके और हमें इस तरीके से इसको सीधा करते हुए हम सबको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो ये देखो यहाँ से हम इसको कोणों को कैंची की सहायता से या किसी पेन पेंसिल की सहायता से इसको इस तरीके से शेप दे देंगे। तो इस तरीके से देखो, यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया है। इसी तरीके से हम बाकी को तैयार करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने सब पीस को तैयार कर लिया है तीनों कलर को इस तरीके से। ये देखो, सबको प्रेस कर लिया है। अब हमें इसके लिए एक प्लास्टिक का थैला चाहिए जिससे हम सुंदर सा doormat बनाएंगे। तो देखो, इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। हमें दो बार फोल्ड करना है, एक बार और दो बार। फिर यहाँ पे हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे फोल्ड करके, ये हमारी शेप बनेगी इसकी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिया है और सबको प्रेस कर लिया है और ये हमारी एक सुंदर सी शेप बन गई है। अब हमें एक प्लास्टिक का थैला लेना है, उसके ऊपर हम सुंदर सा doormat बनाएंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने एक प्लास्टिक का थैला लिया है, इसको मैंने सर्कल के अंदर काट लिया है। अब हम इस शेप को यहाँ पे रखेंगे, जो हमने ये पट्टी तैयार की है कतरन की, इसको कॉर्नर के ऊपर रखेंगे और सिलाई करेंगे। जहाँ तक इसको मैंने मोड़ा है वहीं तक हमें इसको सीलना है ताकि ये सिलाई के अंदर आ जाए। तो इस तरीके से हम इसको राउंड शेप में लेते रहेंगे, एक एक पीस को रखते हुए हमें इसको सीलना है। अगर फ्रेंड्स आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले कतरन को कट करना है, इस जो मैंने गत्ते की शेप बनाई है उस शेप में। फिर हमें एक दूसरे के ऊपर रखकर सिलाई करनी है, फिर इसको सीधा करना है। सीधा करने के बाद में इसके ऊपर प्रेस करनी है। प्रेस करने के बाद में हमें इसकी एक शेप और देनी है। इसको हम दो बार फोल्ड करेंगे, फोल्ड करके हम फिर इसके ऊपर प्रेस करेंगे, फिर हम प्लास्टिक के थैले के ऊपर इस तरीके से अटैच करेंगे। तो ये मैंने इसका फर्स्ट राउंड ले लिया है, कितना ही सुंदर लग रहा है ये देखो फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने एक राउंड को कंप्लीट कर दिया है। अब हमें सेकंड राउंड कैसे लेना है देखो, इसको हम इस तरीके से रखेंगे और दूसरी कतरन लेंगे, जो हमने ये पीस तैयार किए हैं उनको हम लेंगे और फिर इसके ऊपर हम अच्छे से सिलाई करेंगे। देखो किस तरीके से हमें दूसरी इस पीस को ऐसे रखेंगे, दोनों के बीच में यहाँ पे रखना है हमें, दोनों के बीच में रखते हुए हमें सेम वहीं पे हमें सिलाई लगानी है, जहाँ पे हमारा ये कपड़ा जैसे मैंने मोड़ के शेप दी है वहीं तक हम इसको सीलेंगे इस तरीके से। तो दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें, बीच में स्किप ना करें, आपको लास्ट तक बताऊंगी कि इसको पूरा सिल के कैसे तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास में भी इस तरीके से बचा हुआ कपड़ा पड़ा है या कोई पुराना कपड़ा पड़ा है तो आप उसको रियूज में लेकर बहुत ही सुंदर doormat बना सकते हो, बिल्कुल ही आसान तरीके से।
और इसकी फिनिशिंग देख लो कितनी ही अच्छी आ रही है और इसकी शेप देखो सबसे अलग दिख रही है, कितना अच्छा ये doormat लग रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने इसका सेकंड राउंड यहाँ तक बना लिया है। इसी तरीके से हम एक एक पीस लेते जाएंगे और दोनों के बीच में इस तरीके से रखते जाएंगे और आराम आराम से हम सिलाई करते जाएंगे इस तरीके से। तो ये देखो कितना सिर्फ हमें इन दोनों के बीच में ही रख के सिलाई करनी है, इधर उधर हमें टेढ़ा मेढ़ा नहीं रखना है। ये देखो कितनी अच्छी इसकी शेप आ रही है। तो फ्रेंड्स मैंने इसका सेकंड राउंड भी कंप्लीट कर दिया है। देखो कितना ही सुंदर लग रहा है। अब हमें इसका थर्ड राउंड लेना है। वही हम फिर से कलर लेंगे। मैंने तीन कलर लिए, इसको यहाँ से फोल्ड किया हुआ है, प्रेस की हुई है और यहाँ पे रखेंगे और फिर हम सिलाई करेंगे। इन दोनों के बीच में रखेंगे, देखो इसी तरीके से, और इस तरीके से रखते हुए हमें इन दोनों के बीच में रखते हुए हमें इसको सीलना है इस तरीके से। तो दोस्तों हमें पूरे doormat को जैसे मैंने फर्स्ट और सेकंड राउंड लिया है सेम उसी तरीके से हमें जो हमारा ये पूरा प्लास्टिक का थैला बाकी बचा है उसको हम इसी तरीके से पीस को रखते हुए हम पूरे doormat को कंप्लीट करेंगे। जितना ही बड़ा आपको doormat बनाना है उसके हिसाब से आप प्लास्टिक के थैले को कट कर लें या फिर आप कपड़े को सर्कल के अंदर काट लें, जो भी आपके पास में उपलब्ध है उसके हिसाब से। तो ये देखो फ्रेंड्स मैंने पूरे doormat को सील के तैयार कर लिया है। कितना ही सुंदर लग रहा है बनाने के बाद में और बनाने में बहुत ही आसान है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Bye friends, thank you, thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।